पहलो समयल को पुस्तक 28 सद्याई तेस बेला पलिस्ती हरोले इसराल माथी हमला गर्नलाई आपनो सेना युद्धकु लागी भेला गरी आकिसले दावतलाई भने तपाई र तपाई का मानी सरू मसंग रडभुही मा जानू पर्षो भने तपालाई थाय ओला दावतले आकिसले उत्तर दिये बेश तपाई को दासले की गण सक्षा तपाईले जानू होने शा तब आकिसले दावतले भने मा तपाईले जिबन भरी ने मेरा अंगा रक्षक तुलावने शू साउल रहा एंदोर को मंत्र तंतर गर्नी स्तरे एस बेलासम में समयल मरी सकी का थी रहा सब इसराईलली तेनको निम्ती शोक प्रकट करे रहा तिनलाई तेनकी सहर रामा मा गाड़े का थी नतास शबना द्वारा न उरिम और न अगमबकत द्वाराा नुपटीनुकर। तेना लाई जबाब दीनु भयो। यसली तिनली आपना सिवक खड़ लाई भने मेरो निम्ती कुनी ओटा मंतर तंतर गरने इस्त्री लाई खोजी देव। रम तेस कहां गयरा सोत्पुच कर निशू। एंदोर मा तेस्ती इस्त्री सबनी तिनका सिवक खड़ ले तिनलाई बताई दे। तब सावल ले भिंदेई लुगा लाई रा आपना दोई जना मानिस सरुचंग गुप्त बेशमा तेस कहां गयरा तिनी राती तेस्त्री कहां गयरा तेसलाई बने। प्रेत आत्मा सित सोधीर मेरा भागिब बताई देऊ और मा जन मानिस को नाव बताऊंशू तिनलाई बुलाई देऊ। तर तिस इस्त्री ले जबाद दी सावल ले की गणु भाई कुशा तियो निश्य इतमालाई थाच ओला। वाले भुद प्रेत खेलाऊने हरलाई हटाई दिन भाई कुशा जन कुराली मेरा मेरा मेर्टु लेवनी साथ्यो गर्न लाई तपाई मले केना कारलाऊनु नूँशा। सावल ले सपत खायर तेसलाई वनी जवित परमप्रव को नामम्मा भन्दसु कि यशले गर्दा तिमी माती कोने किसीमको आपद आई परनी साईना। तेस इस्त्रे ले सोधी कसलाई बोलाऊता। सावल ले जबाब देस समयल लाई। जब समयल निश्की का तेस इस्त्रे ले देखी तब तेसली चिच्चाहर सावल ले भनी तपाईले मलाई केना धोका दीनु भया। तपाई सावल ने उनो उदरैशा। राजा ले तेसले भनी नडराओ तिमी की देखते शो। तेस इस्त्रे ले जबाब दी प्रेत कुरूप जमीन बाट निश्की रायरे कुम देखते शो। तिनली सुधी त्युकस्तु शा। तेसली भनी खास्टो ओड़ी को योटा ब्रिद्ध मानेश। मौमा ती निश्का देशा। तब तीनी समयलनी उन मनी सावललै थावयो ओतिनली घुप्टो परीरा सस्तांग दाणवत करे। समयलली सावललै बनी मिरसांतिलाई तिमीली किना भांग करेरा मलै माधिलायो। सावलली जबाब दे मठुलू संकस्तमा परीकुषू पलिष्टिहरली मलाई पेली रहेका सन्र परमीश्वरली मलाय त्याकनु भायो। उआली नता अगमबक्त द्वारा न दर्शन द्वारा मलाय जबाब दिनुँशू। की गणुपने हो सु मलाय बताय दिनुश्वनी मली त्याकनु भायो। समेलले बने परमप्रवली तिमीलाय त्याकनु भायो। और उआ तिम्रों बिरोधी होनु भायो भायो। तिमी किना मलाय सोत्पोस कर्शू। मध्वरा पहिले ने भनज़ों भैकुरा वाली गनवायकोष वाली तिम्र हात बाट राज्यखोसे रा अरको युटा मानीस दावतलाई दिनु भैकोष तिमिले परमप्रव को आगे पान गरे नाई अमाले केहर को बिर्दमा वाया को कुरोत को इन्साप लाई तिमीले पुरा गरेनाव एसेले वाले आज तिमी माथी यो काम गणू भायको हो तही कारण तिमरो प्रजा इसरायले परमप्रवले पलिष्टियर को हाथ मा पर्न दिन होनेश अब भोले तिमी र तिमरो छोरारू मसंग होनेशाव हो साची नई परमप्रवले इसरायले सेना लाई पलिष्टियर को हाथ मा सुम्पी दिन होनेशा सावल विचलित बहरा समयलका बच्छनले गर्दा तिनी डाडले भुहीमा लंपसार परेर लोटे अब दिन भरी र राद भरी पनी तिनले की नो खाईको लितिनी सक्ति हिन भए तियो इस्तरी सावल का गई र तिनलाई सारी बिचलित बहर का देखिर तिसलित तिनलाई भनी तपाई ले भन्नु भाई को कुरा मैले माने और मैले मेरो प्रान तपाई को निम्ती खत्रा माले एसकान आव मेरो कुरा सुनोज तपाई का यातर को निम्ती तपाई दे बल पाउन लाए मोगे खाने कुरा टकरावने शू तर सावल ले खाना इनकार गरे जब तिनका सिब कर ली पनी तिस इस्त्री ले भने को कुरामा जोड गरे तब तिनी समत भैर भुही बाट उठेर पलंग मा बसे तिस इस्त्री को घरमा पाले को बासा थियो तिसले तियो जट्टे काटेर बनाए तिसले केई पीठो लेर मुझे र खमेर नहाले रोटी पकाई ति तिनले सावल रतिनका सिब कर को अगे टकराई तिनीर ले तियो खाने को खाए र तेही रात तिनीर विदा भै